नमस्कार दोस्तों मैं विकास तिर्वेदी आपके अपने यूटूब चैनल विकास स्टिडी सरकल पर आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम SSE GD का जो हमारा एक्जाम 13 जन्वरी 2023 की तीनों सिफ्टों में आयोजित किया गया है उसके GS के प्रस्नों को लेकर आये हैं और दोस्तों उससे बनने वाले अनिस संभावित प्रस्नों पर भी हम लोग चर्शा करेंगे तो दोस्तों वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को ज़ादा से ज़ादा लाइक करें सेयर करे और चैनल को सस्क्राइब जरूर करे दोस्तो शुरू करते हैं आज के अपने पहले कुश्चन को दोस्तो हमारा पहला कुश्चन है चांग लो लोकनत किस राज़िका है दोस्तो चांग लो लोकनत किस राज़िका है तो इसमें दोस्तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा नागा लेंड चांगलो लोकनेत किस राजी का है तो नागा लेंड का है और दोस्तो पिंडवानी लोकनेत तो पिंडवानी लोकनेत दोस्तो 36 गल का है डांडिया और गर्बा दोस्तो ये गुजरात के लोकनेत है भां च्षाउ शरहुल ये जखारखंडराजी से जम्म्मतित है करनाटक राजी का लोगनित है और यूपी के दोस्तों लोोगनित रासलीला, नोटन्की, कजरी, ये सब हैं और जम्मो-कसमीर का लोगनित रउूफ है और राजस्तान के दोस्तों घुमर और कालवेलिया ये लोगनत्य है दोस्तो आप लोग जानते है कि दस जन्वरी की तीनो शिफ्ट में एक प्रस्न पूछा जा रहा है आप लोग बहुत ध्यान से लोगनत्य और सास्तिन्यत्य के बारे में पढ़के जाईएगा दोस्तो उसके बाद अगले कुश्चन पर चलते हैं अगला कुश्चन हमारा है दिल्ली का वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों दिल्ली का वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा अर्विंद केजरीवाल दिल्ली के वर्तमान मुख्यमंत्री है और दोस्तों अ राश्ट्री राजधानी का दरजा दिया गया था उसके बाद दोस्तो अगले कुश्चिन पर चलते हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स का सुभारंब कब हुआ तो इसमें हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा तो 31 जन्वरी 2018 को कहां से हुआ तो नई दिल्ली से दोस्तो खेल ईंडिया यूथ गेम्स का चोथा संसक्रण चोथा संसक्रण जो था वो पंच कोला हरियारा में आयोचित किया गया कब किया तो 2020 में उसके बाद दोस्तो अगले कुश्चिन चलते हैं अगला कुश्चिन हमारा है इस्टार्ट-अ-प इंडिया कब सुरू हुआ तो दो इंडिया कब शुरू हुआ इसमें हमारा राइट अंसर क्या हो जाएगा तो 16 जन्वरी 2016 को दोस्तों 16 जन्वरी 2016 को शुरू हुआ और दोस्तों अगर हम दोग बात करें दिजिटल इंडिया तो दिजिटल इंडिया दोस्तों कब शुरू हुआ तो 21 अगस्त 2014 को शुरू हुआ और दोस्तों इसमें हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा दच्छड में भारत एसिया के दच्छड में इस्तित है दोस्तो आप लोग जानते हैं कि A.C.A. महादिव विस्व का सबसे बड़ा महादिव है और अगर बात करें दोस्तो कुल महादिव कितने है तो कुल महादिव साथ है और सबसे बड़ा कौन है तो दोस्तो A.C.A. है दोस्तो विस्व की 60% जन संख्या, विस्व की 60% जन संख्या एसिया महाधियूप में निवास करती है तो दोस्तो भारत एसिया के की सोर है? तो दच्छन में इस्तित है उसके बाद अगले कुश्चन चलती है, अगला कुश्चन हमारा पूछा गया था वर्तमान में केंदरी खाद प्रसंसकरन मंत्री कौन है तो दोस्तो वर्तमान में केंदरी खाद प्रसंसकरन मंत्री कौन है तो पसुपति कुमार पारस वर्तमान में केंदरी खाद प्रसंसकरन मंत्री है दोस्तो और अगर बात करें वर्तमान में सिच्छा मंत्री कौन है दोस्तो तो वर्तमान में सिच्छा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान है धर्मेंद्र प्रधान है दोस्तो वर्तमान में सिच्छा मंत्री और वर्तमान में खेल मंत्री दोस्तो कौन है तो अनुराग ठाकुर अनुराग ठ के राज दर्बारी कवी थे तो दो पर लंगो I box 對 ए Wanna? क्या हो जाएगा कनिस्क दी राज दर्बारी नहीं है धो मैं किरीबेंस हतकता है यह समद्यकोत का दर्बारी कवी था तो पर जो सब दीए धान sourdhau सब्र्बा 2019 का दच्छड़ पूरू ACI खेल कहा हुए थे दोस्तो 2019 के दच्छड़ पूरू ACI खेल कहा हुए तो काटमांडू नेपाल में दोस्तो काटमांडू नेपाल में 2019 के दच्छड़ पूरू ACI खेल आयोजित किया गये थे और दोस्तों काठमांडू में सार्क का मुख्याले है दोस्तों सार्क का मुख्याले कहां है तो काठमांडू में है उसके बाद दोस्तों अगला कुश्यन है सोनम मान सिंग का सम्बंध किस्से है सोनम मान सिंग का सम्बंध किस्से है 2011 की second shift में पूछा गया था कि चिन्ना स्वामी stadium कहा इस्थित है चिन्ना स्वामी stadium कहा इस्थित है तो दोस्तो ये बंगलोर में इस्थित है तो आप लोग stadium के बारे में भी बहुत अच्छे से पढ़के जाए कि Eden Garden Stadium तो दोस्तो कुलकाता में है और चिन्ना स्वामी stadium तो ये दोस्तो बंगलोर में है उसके बाद दोस्तो अगला हमारा कुश्चिन है कि CBSC के चेर्मेन का है तो दोस्तो इसमें हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा तो निधी छिपबर दोस्तो निधी छिपबर CBSC की नई चेर्मेन है निधी छिपबर उसके बाद अगला कुश्चिन है हरित क्रांत की शुरुआत भारत में कहां से हुई तो दोस्तो हरित क्रांत की शुरुआत भारत में कहां से हुई तो पंजाब राजी से हुई और दोस्तो ये हरित का संबंधित की से है तो खाद्यान उत उत्पादन से है और हरितक्रांथ दोस्तों प्रारम कम हुई थी तो 1967-68 में हरितक्रांथ के विश्व में जनक कौन है तो N.E. बोरलाग है और भारत में हरितक्रांथ के जनक तो M.S. स्वामीनाथन दोस्तों भारत में हरितक्रांथ के जनक है और N.E. बोरलाग विश्व में हरितक्रांथ के जनक है और हरितक्रांथ खाध्यान उत्पादन से संबन्धित है दोस्तों उसके बाद दोस्तों अगले कुश्यन चलते हैं अगला कुश्यन हमारा है 2011 की जन्गलता में पुरुष साचर्टा दर क्या थी दोस्तों 2011 की जन्गलता में पुरुष साचर्टा क्या थी तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा कि 82.14 दोस्तो 82.14 हमारा इसमें राइट आंसर हो जाएगा कि पुरुष सा चर्टा कितनी थी तो 82.14 परसेंट और महिला सा चर्टा की बात करें तो 65.4 है दोस्तो 65.4 है ये महिला सा चर्टा थी 2011 की जंगरणा में उसके बाद अगले कुश्चिन पर चलते हैं दोस्तो अगला कुश् तो ये भी दोस्तो USA से लिए गया है मौलिक अधिकार नीति नीदेशक तक्त्त यानी दोस्तो DPSP कहां से लिए गया है तो DPSP हमारे Ireland से लिए गया है एकल नागरिकता किस से लिए गया है तो एकल नागरिकता बिटेन के समिधान से लिए गया है दोस्तो आपात काल कहां से आप्ट जर्मणी से लिए गए। यह मौलिक करतावी दोस्तों यह IB करतावी हैं और संवरती सुची आस्ट्रेलिया से लिए गई गई है और दोस्तों शम्मिधान संसोधर तो यह सम्मिधान संसोधर 1.12 Acts 15 के संविधान से लिए गया है तो दोस्तो ये न्याई पाली का USA और मौली का अधिकार USA से लिए गया है उसके बाद अगले कुश्चिन चलते हैं दोस्तो सेकर नाई फेस्टिवल कहां मनाया जाता है दोस्तो कुश्चिन है कि सेकर नाई फेस्टिवल कहां मनाया जाता है तो इसमें हमारा right answer क्या हो जाएगा नागा लेंड दोस्तो सेकर नाई फेस्टिवल कहां मनाया जाता है तो नागा लेंड राजी में मनाया जाता है दोस्तो उसके बाद हमारा अगला question है दोस्तो मारे वन्सका अंतिम सासक कौन था दोस्तो मारे वन्सका अंतिम सासक कौन था तो इसमें हमारा right answer हो जाएगा दोस्तो ब्रहद्रत मारे वन्सका अंतिम सासक कौन था तो ब्रहद्रत था दोस्तो और मारे वन्सका संस्थापक कौन था तो दोस्तो चेंदर गुप्त मार चेंदर गुप्त मौरी दोस्तो मौरे वन्स का संस्थापक था और मौरे वन्स का अंतिम चासक कौन था तो ब्रहद्रत था दोस्तो कुषाड वन्स का संस्थापक कौन था तो कुजुल कुडफिशेस दोस्तो कुजुल कडफिशेश कुशाडवन्स का संस्थापक था और दोस्तो अंतिम सासक कुशाडवन्स का कौन था तो वासुदेव था गुप्त वन्स का दोस्तो संस्थापक स्री गुप्त था और अंतिम सासक विश्णु गुप्त था गुप्त वन्स का संस्थापक स्री खिलजी बंस का दोस्तो संस्थापक जलालुदीन फिरोज खिलजी था और अंतिम सासक मुबारक खाँ था तो दोस्तो उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे से आपको समझा रहा होगा उसके बाद अगले कुश्चिन पर चलते हैं किस अनुसूची में राज और संग के अधि सुचियां हैं और ये तीन सुचिया कौन सी हैं तो संग सुची राज सुची और संवर्ती सुची तो संग सुची राज सुची और संवर्ती सुची ये सात्वी अनसुची के अंतरगत सुचियां है और इसमें दोस्तो संग और राज जिसके अधिकारों का वर्ण किया गया है और हमारे समिधान में कुल अन्सूचिया कितनी है तो 12 है दोस्तों उसके बाद अगले कुश्चन पर चलते हैं अगला कुश्चन हमारा है दोस्तों प्रथम बहुत संगीत का आयोजन कहा हुआ था तो इसमें हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा तो राजगीर में प्रथ 1483 इशापुर। 483 इशापुरू में पर्थम बभद संगीद का आयोजन राजगीर या राजग्रह में किया गया था दोस्तों और इसकी अध़्यच्छता किसने की थी ? तो महाकसब ने की थी और किसके साथनकाल में हुई थी ? जुए दूसेल दूसरिय दोस्तों वैसाली में हुई हुई और दूसरी दोस्तों वैसाली में की थी और दूसरी बॉद्वसंगीत की अंध्यचता साबा कामी ने की और प्रथम बॉद्वसंगीत दोस्तों अजाद सत्तु के सासंकाल में हुई थी दुतिय बॉद्वसंगीत काला सोक के सासंकाल में हुई काला सोक के सासंकाल में दोस्तों 383 इसापूर में साबा कामी की अ तो असोक के हैं, दोस्तों असोक के शासं काल में, पाटल पुत्र में, 255 इसापोर में, त्रतीय बौध मिए OSH कड़ी का आयोजन कीया गया, और इसकी अध्यक्चता मोगल पुत्ष नहीं, त्रतीय बौध संगीत कीyer कीया, इसके पादre, चतूर्त बौध सं नहीं, और amaoses outta प्रथम सतावती में, चतुत बौधसंगीत का आयोजन, कुंड़लवन कसमीर में दोस्तो, कनिश के सासन काल में और इसकी अधेचता किस ने की थी तो वसुमित्र ने, और दोस्तो इसमे उपाध्यच कौन थे, तो असुगोस, असुगोस इसके उपाध्यच थे, बहुत ध्ध हुआ तो दोस्तों भारती ओलंपिक संघ कब शुरू हुआ इसमें राइक आंसर अन्सर क्या हो जाएगा तो दोस्तो भारती ओलंपिक संघ जो हमारा है वह 1924 में ये سो लुए था और इसके प्रथम अध्यच कौन थे तो सर जेजी टाटा दोस्तों जेजे टाटा इसके दोस्तों प्रथम अध्यच सर जेजे टाटा थे भारती ओलंपिक संकम शुरू हुआ तो 1924 में उसके बाद दोस्तों अगले कुश्चिन पर चलते हैं 1950 में लागू होते समय क्या सामिल नहीं हुआ था तो मौलिक करतवें दोस्तों सामिल नहीं थे आप लोग जानते हैं दोस्तों कि 42 समिधान संसोधन 1976 के द्वारा सरदार स्वण सिंग समित की सिभारिस पर मौलिक करतवें को भारती समिधान में जोड़ा गया था दोस्तों कब तो 42 समिधान संसोधन 1976 के द्वारा सरदार स्वण सिंग समित की सिभारिस पर भारती समिधान में 10 मौलिक करतवें को जोड़ा गया दोस्तों आप लोग जानते हैं कि वर्तमान में 11 मौलिक करतवें हैं वर्तमान में 11 है लेकिन दोस्तों 42 समिधान संसोधन के द्वारा दोस मौलिक करतवें को जोड़ा गया था और ये दोस्तों मौलिक करतवें लिये कहां से गया है तो रूस से मौलिक करतवें रूस से लिये गया है उसके बाद अगले कुश्चिन पर चलते हैं अगला कुश् समीर का है उसके बाद दोस्तों खाना पकाना कौन सा परिवर्तन है खाना पकाना कौन सा परिवर्तन कहलाता है तो यह रासाइनिक परिवर्तन है दोस्तों खाना पकाना कौन सा परिवर्तन है तो रासाइनिक परिवर्तन है उसके बाद दोस्तों अगला है कि सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब की गई थी दोस्तों सुप्रीम कोड की स्थापना कब की गई तो एक अक्टूबर 1937 में सुप्रीम कोड की स्थापना की गई थी और अगर दोस्तों बात करें सुप्रीम कोड की तो अनुच्छेद 124 में सुप्रीम कोड के गठन संबंदी प्रावधानों का उलेक किया गया है और इसकी स्थापना एक अप्टूबर 1937 को हुई थी उसके बाद दोस्तों अगला कुश्चन हमारा है कि भारत में माइक्रो फाइनेंस किसके द्वारा नियंतित किया जाता है तो आरबियाई के द्वारा दोस्तों की गई थी उसके बाद दोस्तों अगला कुश्चन हमारा है दोस्तों यही कुश्चन फिर से रिपीट हो गया है कि वर्तमान में CBSC के अध्यच कौन है तो निधी छिपर वर्तमान में CBSC के अध्यच कौन है तो निदी चिपर है दोस्तों उसके बाद अगला कुश्चिन नमा रहा है कि राष्ट्री आयक कैसे ग्यात की जाती है तो दोस्तों आपको बता दे कि सकल राष्ट्री आयक में रास को जब घटा दिया जाता है तो एन एन आई प्राप्त होता है और इसे ही दोस्तो राष्ट्री आय कहा जाता है तो दोस्तो सकल राष्ट्री आय में जब रास को घटा दिया जाता है तो NNI ग्यात हो जाता है और NNI को ही हम लोग राष्ट्री आय कहते हैं उसके बाद दोस्तो अगला कुश्चन हमारा है कि सोडियम धात किसमें रखा जाता है तो दोस् दो सोडियम धातु को, उसके बाद हमारा अगला कुश्चन है, IPL 2023 में सबसे महंगा खिलाडी किस टीम ने खरीदा, दोस्तो किस टीम ने सबसे महंगा खिलाडी IPL 2023 का खरीदा, तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, पंजाब किंग्स ने, दोस्तो पंजाब किंग्स ने IPL 2023 में सबसे महगा खिलाडी खरीदा और किसे खरीदा तो दोस्तो सैम करन दोस्तो सैम करन को पंजाब किंग्स ने दोस्तो साले 18 करोन में दोस्तो खरीदा और ये दोस्तो IPL 2023 के सबसे महगे खिलाडी है दोस्तो और ये किस देश के है सेम करन तो दोस्तों ये इंगलाइंट के हैं दोस्तों सेम करन उसके बाद अगले कुश्चन पर चलते हैं अगला कुश्चन हमारा है कि अनुच्छे चियत्तर संबंधित है तो दोस्तों ये अनुच्छे चियत्तर किस्चे संबंधित है तो महानयावादी से संबंधित है दो दोस्तो SSE GD की 13 जनवरी को 2023 की सभी सुप्टो के मिला के दोस्तो ये तीसवा question है तो दोस्तो डाक्टर सुमन के बेरी नीतियायोग के वर्तमान उपाध्यच है और दोस्तो आप लोग जानते हैं कि नीतियायोग का अध्यच प्रधान मंत्री होता है और दोस्तो वर्तमान में नीतियायोग के CEO कौन है तो CEO दोस्तो परमेसुरन अयर है नीतियायोग के और नीतियायोग के वर्दमाद उपाध्यच कौन है तो डाक्टर सुमन के बेरी दोस्तो उमेद करता हूँ आपको ये कुश्चन अच्छे लगे होगे दोस्तो ये प्रस्त आपके आगामी आने वाले दिनों में जो SSEGD का एकजाम आयोजित किया जाएगा उसकी द्रश्ट से बहुत ही महात्वपोर रहने वाले हैं तो दोस्तो वीडियो को अंत तक जरूर देखे और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें सेयर करें और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें दोस्तो मिलते हैं अगली क्लास में तब तक के लिए धन्यवाद जय हिंद